हेलो माय फ्रेंड, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ chillipotato, जो कि बहुत ही मनपसंद चीज़ है बच्चों की भी और बड़ों की भी, जिसको देखते ही सबके मुंह में भर जाता है पानी। और ऐसे में अगर आप इसको घर पर ही बना लें और खा लें तो कितना मज़ा आए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। मैंने लिए हैं दो मीडियम साइज़ के आलू और इनको मैंने फिंगर चिप्स की शेप में काट लिया है। देखिए इस तरीके के मैंने काटे हैं, इतने मोटे-मोटे मैंने इन्हें काट लिया है और इनको अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है। इनका स्टार्च मैंने अच्छी तरह से निकाल लिया है। इसमें मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच cornflour. cornflour अगर आपके पास नहीं है तो आप मैदे का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसको करारा बनाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच नमक। नमक आप इसमें ज़्यादा मत डालिए क्योंकि हमें आगे जो इसकी ग्रेवी हम बनाएंगे उसमें भी हम नमक डालेंगे, तो आप उसमें ज़्यादा नमक ना डालें और अच्छी तरीके से इसको मिला लीजिए। मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था cornflour, तो मैंने एक चम्मच और इसमें ऐड कर लिया। आप भी इसी तरीके से ट्राई करते रहें, अगर आपको कम लगे तो और आप उसमें और ज़्यादा डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और इस तरीके से देखिए मैंने इसको, अगर आपसे मिक्स नहीं हो रहा है तो ऐसे भी उछाल कर भी आप इसको मिक्स कर सकते हैं, उससे पता लग जाता है हमने नीचे तक इसको मिक्स कर दिया है या नहीं। तो अब हम इसके बाद करेंगे इसको डीप फ्राई। हमने तेल ले लिया है, तेल को हमने हाई फ्लेम पर गर्म कर लिया है, तेज़ तेल चाहिए हमें इसमें। और अब डाल देंगे हम इसमें अपने फिंगर चिप्स। आपको फ्लेम अभी हाई ही रखनी है, लो नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप इसकी फ्लेम लो कर देंगे तो वो आपके थोड़े से अच्छे नहीं होंगे, करारे नहीं होंगे। तो आपको जो अपनी फ्लेम है वो गैस की हाई ही रखनी है। और इस तरीके से हम उसको अच्छी तरीके से तल देंगे, जैसे कि हम फिंगर चिप्स नॉर्मली बच्चों के लिए बनाते हैं, सिर्फ हमें इसी तरीके से नॉर्मली बच्चों की तरह ही हमें फिंगर चिप्स बनाने हैं। और देखिए अभी तक मैंने इसको हाई रखी है इसकी फ्लेम। और बीच में अगर आपको ऐसा लगे कि ये बहुत ज़्यादा तेज़ हो रहा है तेल, तो आप हल्की सी कम कर दें, बिल्कुल कम मत कीजिए, हल्की सी कम कर सकते हैं आप, और फिर दोबारा इसको बढ़ा सकते हैं फ्लेम को। ये देखिए हमारे फिंगर चिप्स बिल्कुल रेडी हो गए हैं, जैसे हम बच्चों के बनाते हैं इसी तरीके से हमें बनाने हैं। और अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। ये हमारे गल चुके हैं, बन चुके हैं।
इनको हमने बाहर निकाल लिया और देखिए ये अभी से ही इतने अच्छे और टेस्टी लग रहे हैं, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं ये। तो चलिए अब हम इसकी ग्रेवी बनाते हैं। हमने एक पैन में लिया है थोड़ा सा तेल या घी, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ दो चम्मच मैंने इसमें लिया है क्योंकि हमारे पहले से ही फिंगर चिप्स में इतना तेल होता है। तो अब इसमें डाल देंगे हम एक मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली है, वो मैंने डाल दी है। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अगर आपके फिंगर चिप्स ज़्यादा है तो आप ज़्यादा प्याज ले लें, अगर आपके कम है तो आप एक प्याज ले लें। इसको हमें सिर्फ सुनहरी होने तक भूनना है, हमें इसको ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। सिर्फ हमें इतना करना है कि ये हल्की सी गिलगिली सी हो जाए, सॉफ्ट हो जाए बस हल्की सी। इतनी हमें प्याज रखनी है। बच्चों की बहुत ही फेवरेट डिश होती है ये, मुंह में पानी आ जाता है बच्चों के, लेकिन इस टाइम हम बाहर की चीज़ को अगर अवॉइड ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। आप ऐसी ऐसी चीज़ें बना बना कर आप अपने बच्चों को खुश कर सकते हैं। और ये देखिए अब डाल दी हमने इसमें शिमला मिर्च। एक शिमला मिर्च मैंने ली है जो मीडियम साइज़ की थी, बारीक नहीं काटनी है हमें, मीडियम साइज़ की हमने शिमला मिर्च थी वो हमने ले ली है, वो हमने डाल दी है। इसको भी हम थोड़ी सी सॉफ्ट होने तक बनाएंगे। जब आपकी ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाए तो आपको डालना है इसमें एक चम्मच सोया सॉस। एकदम से आपको ज़्यादा नहीं डालनी है। और एक चम्मच डाली है मैंने इसमें ग्रीन चिली सॉस। सब आप पहले थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में ही डालें, उसके बाद आप उसके जो मसाला है उसको टेस्ट करें, उसके अकॉर्डिंग ही आप उसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये डाले हैं मैंने दो बड़े चम्मच सॉस, जो नॉर्मली सॉस होती है हमारी टोमेटो सॉस, वो मैंने डाले हैं दो बड़े चम्मच। टोमेटो सॉस इसमें ज़्यादा डलती है। और अच्छी तरीके से इसको मिला देना है। उसके बाद आप टेस्ट करके देख लीजिए, आपको जो चीज़ कम लगे, अगर आपको सोया सॉस का थोड़ा टेस्ट कम लग रहा है तो आप वो बढ़ा सकते हैं, ग्रीन चिली का आपको कम लग रहा है वो आप बढ़ा सकते हैं, और टोमेटो सॉस का अगर आपको कम लग रहा है वो भी आप बढ़ा सकते हैं। मुझे जो अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा पानी। मुझे इसमें थोड़ी टोमेटो सॉस कम लग रही थी, मैंने एक चम्मच और ऐड की है उसमें। और इसको रख देंगे हम ढककर, अच्छी तरीके से हम इसको मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और अब हमें थोड़ा सा इसको गलाना है।
ज़्यादा नहीं गलाना है, बस इतना गलाना है कि इसका कच्चापन दूर हो जाए। और देखिए अब इसको हम ढक ढक कर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट बाद देखिए ये मेरी इस तरीके की शिमला मिर्च हो चुकी हैं कि ये कच्ची नहीं है और ना ही बिल्कुल गली हैं, मीडियम हो गई हैं ये। और जब इस स्टेज पर आपकी शिमला मिर्च हो जाए तो ऐड कर दीजिए आप अपने उसमें फिंगर चिप्स। और अच्छी तरीके से अब हम उसको मिला लेंगे। और जब आप फिंगर चिप्स उसमें ऐड कर दें तो आप हर चीज़ अपनी टेस्ट करके देख लीजिए। अगर आपको उसमें कुछ चीज़ कमी लग रही है नमक की या किसी भी चीज़ की आपको कमी लग रही है तो वो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए हमारे chillipotato बिल्कुल बनकर रेडी हैं और खाने के लिए भी ये बिल्कुल तैयार हैं। बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत क्रिस्पी हैं। हल्के से अब ये सॉफ्ट हो चुके हैं इसमें डलने के बाद, लेकिन बहुत टेस्टी ये बने हैं। और इसमें डाल दी है मैंने रेड टमाटो सॉस, थोड़ी सी और डाल दिया मैंने। और ये देखिए कैसे लग रहे हैं फ्रेंड्स, मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। आप अगर हमें सब्सक्राइब की करेंगे और हमारी वीडियो वॉच करेंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा, हमें और भी चीज़ें बनाने का दिल करेगा, अपनी वीडियो डालने का दिल करेगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें सपोर्ट कीजिएगा। और आपको मेरे ये chillipotato कैसे लगे ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। एक बार आप इसको ज़रूर बना कर देखें, ज़रूर ट्राई करें, अपने बच्चों को भी खिलाएं। बाहर की चीज़ को इस टाइम अवॉइड करें और अपने बच्चों को ये सारी चीज़ें घर पर ही खिलाएं। Okay friends, bye.